नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार एक बार मानसिक तकलीफों से जूझ रहे धर्मराज युधिष्ठिर को चक्रधारी श्री कृष्ण ने समस्त दुखों, त्रिविध तापों से मुक्ति दिलाने, हजारों यज्ञों के अनुष्ठान की तुलना करने वाले, चारों पुरुषार्थों को सहज ही देने वाले एकादशी व्रत का विधान बताया था। यह व्रत सूर्योदय से अगले सूर्योदय तक किया जाता है और भूल कर भी इस व्रत में चावल नहीं खाना चाहिए। तो एकादशी व्रत में चावल का स्वरूप शिवलिंग की तरह होता है और देसी घी के दो दीपक जलाकर कम से कम पांच माला ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करना चाहिए। लेकिन जो दी, दो दीपक जलेगा उसमें एक दीपक में नौ बातियां होगी और दूसरे दीपक में एक बाती होगी। जो दीपक में नौ बाती होगी वो रात में जलेगा। रात करीब ग्यारह से एक के बीच कम से कम आधा घंटा दीपक जरूर जले, ऐसी व्यवस्था करें। और एक दीपक शाम में घी का दिया जलेगा भगवान श्री हरि के सामने, और ऐसा जलाएं कि पूरी रात जल सके, नहीं भी जला सके तो कम से कम आधा घंटा जरूर जले, ऐसी व्यवस्था करें। एकादशी के दिन यथाशक्ति गाय, नंदी, बैल, स्वान आदि को अन्न खिलाना चाहिए, अन्नदान भी करना चाहिए, लेकिन स्वयं किसी का दिया हुआ अन्न कदापि ग्रहण ना करें। इस व्रत में भूल कर भी चावल या भात नहीं खाना चाहिए, क्योंकि भारतीय परंपरा लगातार चलने वाला और तन मन अंतर मन को स्वस्थ रखने वाला मार्ग है। तो ऐसे में प्राचीनता को ही सबसे बड़ी औषधि मानकर चलें। और अगर हम हरिवंश पुराण की बात करें तो चावल यानी अक्षत और जौ को जीव मानते हैं। भगवान शिव के महान भक्त महर्षि मेघा ने चावल और जौ के रूप में धरती पर जन्म लिया और ऐसी ही परम गुरु भक्त शनिदेव के आराध्य महर्षि पिप्पलाद ने घनघोर तपस्या के फलस्वरूप महादेव से पीपल वृक्ष बनने का वरदान मांगा था। आप कभी गौर कीजिएगा कि दुनिया में पीपल के पेड़ के नीचे सर्वाधिक शिवलिंग होते हैं और पीपल में ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का देवताओं का स्थान होता है। इसीलिए एकादशी तिथि पर पीपल के पेड़ में जड़ में मीठा जल अर्पित करने का विधान है। इसके बारे में कहा जाता है कि एकादशी के दिन चावल खाना महर्षि मेघा के मांस और रक्त के सेवन के करना जैसा है और मेघा हमारे ज्ञान विवेक को भी कहते हैं। इसीलिए ग्यारस के दिन या ग्यारहवें तिथि के दिन चावल के भक्षण से बुद्धि भ्रष्ट होती है, हमारे निर्णय लेने की क्षमता खराब हो जाती है। और ब्रह्मव्रत पुराण के अनुसार ब्रह्मा जी के पसीने के एक बूंद गिरी तो विशाल दांव बन गया और महादेव की भक्ति महाभक्ति से वो शक्तिशाली होकर उत्पात मचाने लगा। तब भोलेनाथ ने उसे शिवलिंग रूप अक्षत में वास करें, साथ में यह भी कहा कि तुम्हारे पाप के कारण तुम ग्यारह तिथि को कीड़े के रूप में चावल में रहोगे। इसीलिए कहा जाता है ग्यारस के दिन चावल का सेवन कीड़े के खाने के बराबर है। तो ये हमारी परंपरा है, परंपराओं का पालन करें। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।